हेई फूडीज, वेलकम बेक टू मसाला मंचीज, आज घंपती बापा के लिए बन रहे हैं बैसन के मोदक, इसे हम आज बीना मावा, बीना चासिंग और बीना मिल्क पाउडर के बनाएंगे, बिल्कुल सरल और फटा फट से बनने वाली ये मोदक टेस्ट में भी बहुत ही ब सब्सक्राइब करें और बाजू मेरा बैल आइकन को प्रेस करें, और हाँ वीडियो कौन तक जरूर देखेगा बेसन मोदक बनाने के लिए सबसे पहले एक कप बारिक बेसन लेंगे, इसे चन्नी में डालेंगे उसमें पिंच ओफ स्वल्ट एड़ करेंगे अब इन दोनों को अच्छे से चान लेंगे, बेसन अच्छे से चान लिया है, इसे साइड में रपते है एक कड़ाई में वन थर्ड कप गी लेंगे, यहाँ पर मैंने गर का देशी गी यूस किया है गी गरम हो जाए, तब उसमें हम धिरे धिरे से बेसन अड़ करते जाएंगे, और मिक्स करते जाना है अभी आपको यह सुखा सुखा लग रहा होगा, पर जैसे जैसे यह पकता जाएगा, वैसे बेसन जो हो गी रिलिस करने लगेगा धिमी आज़ पर इसे कंट्रिवेस चलाते जाना है, ताकि बेसन जो हो जले नहीं करीबन तीन मिनिट तक पकाने के बाद आप देख सकते हैं कि इसका थोड़ा थोड़ा बैंडिंग आने लगा है, और गी भी छूटने लगा है अभी इसे थोड़ी देर और पकाएंगे, दो मिनिट के बाद ऐसा फुला फुला और लिक्वीड लगेगा इसने गी रिलिस करना शुरू कर दिया है, और इसके खुश्बूर भी बहुत ही अच्छे आ रही है बेसान अच्छे से पक गया है, अब इसमें हम हाफ कॉप चीने डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें शुगर मैल्ट हो रही है, तब तक हम केसर वाला दूद बना लेते हैं यहाँ पर मैंने वन फॉर्ट कप हलका गुन गुना फुल फेट दूद लिया है उसमें पिंच ओ यल्लो फूड कलर और केसर डालेंगे फूड कलर बिल्कुल आप्शनल है, इसे अच्छे से मिला लेंगे और साइड में रखेंगे शुगर मैल्ट हो गई है इसमें हाफ कप फुल फेट दूद थोड़ा थोड़ा करके एड़ करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे ताकि लंप्स ना हो थोड़ी ये देर में ये गाड़ा होने लगेगा इसा लंप्री हो जाएंगे तब उसमें हम सेफ्रोन वाला मिल्क और वन फॉर्ट टीस्पून इलाइची पावडर एड़ करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे लगातार चलाते हुए लो मीडियम फ्लैम पर इसे गाड़ा करेंगे ये दिरे दिरे गाड़ा भी होने लगाएंगे और थोड़ी दिर में ये पैन छोड़ने लगेगा थोड़ी दिर में ये पैन छोड़ने लगा है और स्पैतूला पर भी चीपक नहीं रहा है तब गैस की फ्लेम ओफ कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल कर थोड़ा ठंडा होने देंगे हमारा मेक्शर थोड़ा ठंडा हो रहा है तब तक हम उसका स्टफिंग बना लेते हैं मैंने यहाँ पर हाफ कप चॉप्ट ड्राइफ फ्रूट्स लिये हैं बादाम पिस्ता और काजू आप अपने भसंद के कोई भी ड्राइफ फ्रूट्स ले सकते हैं उसमें दो टेबल स्पून नारियों का पुरादा यानिके डेसिकेटेड कोकोनट एक टेबल स्पून पिसी हुई चीनी और दो टेबल स्पून जिता मिल्क पावडर एड़ करेंगे इन सबी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूद एड़ करते जाएंगे एक ही बार में पूरा दूद एड़ नहीं करना है क्योंकि अगर ये एक बार ज्यादा लिक्विड हो गया तो ये कुछ भी एड़ करने के बाद भी इसकी अच्छी बाइंडिंग नहीं आएगी इसलिए दूद आपको ध्याद से एड़ करना है ऐसे बाइंडिंग आने लगे ऐसा श्टफिंग बनाना है यहाँ पर मुझे टोटल एक टेबल स्पून जितना दूद लगा है अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे अगर हाथ में चिपके तो आप गी लगा सकते हैं इसी तरह से सारे बॉल्स बना लेंगे यह अभी हलका सा गुन गुना है इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करना है वनना यह ड्राय हो जाएगा और मोदक बनाने में परिशानी होगी इसमें से एक लुईया बना के ऐसे पूरी जैसे बनाना है इसमें स्टफिंग का बॉल रखेंगे और इसे ऐसे कवर कर लेना है अगर हाथों में चिपके तो थोड़ा से गी लगा ले क्योंकि हम बिना मोल्ड के यह मोदक बना रहे हैं तो हाथ से ऐसे मोदक का शेप देते जाएंगे नीचे से ऐसे राउंड शेप देके उपर की और धीरे से प्रेस करते जाना है ऐसे मोदक का शेप देना है अब इसके उपर toothpick की मदद से impression बनाएंगे ऐसे पास-पास में design करते जाएंगे और हमारा मुदक बनके ready है अब मैं आपको fog की मदद से impression कैसे बनाते हैं वो दिखाती हूँ ऐसे fog की मदद से impression बनाते जाना है अब आप बीना mold के भी बड़िया मुदक बना सकते हैं इसी तरह से बाकी के मुदक भी बना लेंगे मैंने यहाँ पर सारे मुदक बना लिये हैं आप देख सकते हैं कि shape में कितने बड़िया लग रहे हैं मुदक वो भी बीना mold के पिस्ता और केसर से मैंने इसे गार्निश किया है तो है न बिल्कुल आसान सी रेसिपी अब बीना मोल्ड के भी आप घर की सिंपल चीजों से ही मोदक बना सकते हैं इस गनेश चतूरसी पर आप भी ये मोदक ट्राय करें और मुझे कमेंट करके बताई कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी